नमस्कार दोस्तों, आज ही आरएस का जो नया डेट है एग्ज़ाम का, मेंस का, वो आ गया है 25 और 26 फरवरी को। साथ ही आर आरपीएससी ने कल ही अपनी जो नया पाठ्यक्रम है वो अपलोड किया है आरएस मेंस के लिए। तो इस समय दो समस्याओं से आप जूझ रहे होंगे, एक तो डेट नज़दीक दे दी, दूसरा पाठ्यक्रम में कुछ चेंज किए हैं सिलेबस में आरपीएससी ने। इकोनॉमिक्स और साइंस को छोड़ के बाकी में जितना मेजर चेंज नहीं है उतना, बाकी साइंस में और इकोनॉमिक्स में कुछ चेंजेस किए हैं जो हमें देखने हैं और उसका एक अच्छा सा हमें कंटेंट तैयार करना है ताकि हम अच्छे स्कोर हम गेन कर सकें मेंस में। चलिए हम देखते हैं कि क्या चेंजेस हैं सिलेबस में। फर्स्ट पेपर में हम देखें तो राजस्थान के हिस्ट्री वाला जो पार्ट है वहाँ पर देखिए और सब चीज़ें लगभग वही है, केवल और केवल आपके राजस्थान में विश्व विरासत के प्रमुख स्थल जिनमें कौन-कौन से हैं, आपका जंतर मंतर, आपके किले जो दिए हुए हैं छः किले यूनेस्को में, आपकी यूनेस्को की जो जयपुर का जो परकोटा है वो शामिल किया हुआ है यूनेस्को विरासत में। राजस्थान में पर्यटन, पर्यटन के अंदर आप काफ़ी क्षेत्र हैं पर्यटन के, किले वगैरह भी इसी में आ जाते हैं। इसके अलावा आपकी कई हवेलियाँ हैं, कई जगहें हैं, कई स्थल ऐसे हैं जो पर्यटन स्थल के रूप में विकसित किए गए हैं, तो उनके बारे में आपको थोड़ी जानकारी होनी चाहिए। राजस्थान में पर्यटन की क्या स्थिति है, थोड़ी इकोनॉमिक सर्वे से आपको जानकारी मिल जाएगी कि कितना यहाँ पर हमारे पास पर्यटन आते हैं लोग और कितने विदेशी पर्यटक हैं, कितने देसी पर्यटक हैं, किन जगहों को कुछ इन्होंने नोटेशंस दिए हैं, कुछ अवार्ड्स जारी किए जाते हैं, पर्यटन नीति हमारे राज्य में जारी की गई है। तो ये चीज़ें आपको देखनी पड़ेगी इसके अंदर। बाकी और कोई ज़्यादा मेजर चेंज है नहीं राजस्थान के इस जो हिस्ट्री वाला जो है पेपर खंड ए में। नेक्स्ट चलें कि भारतीय जो इतिहास एवं संस्कृति है इसके पोर्शन में कोई चेंजेस नहीं किए गए हैं, सेम वही आपका पोर्शन है, नो चेंज है। तो इसमें ज़्यादा आपको जो पहले बता रखा है वो चीज़ें आपको देखनी है। हम केवल नई चीज़ों की बात करेंगे। देखिए आधुनिक विश्व के इतिहास के सिलेबस में आपके पहले प्रबोधन और औद्योगिक क्रांति दो टॉपिक ऐड थे, वो अब हटा दिए गए हैं। अब आपके अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम, फ्रांसीसी क्रांति और औद्योगिक क्रांति, औद्योगिक क्रांति एज इट इज़ रखी है, प्रबोधन हटाया गया है केवल। तो आपको ये चीज़ एन सी ई आर टी या राजस्थान बोर्ड की बुक जो है विश्व इतिहास की, उसमें आपको एज इट इज़ मिल जाएगी। आप अपने उसके अकॉर्डिंग नोट्स प्रिपेयर कर लीजिए, एक एक पेज, दो दो पेज शॉर्ट टाइप में, तो आपको ये आंसर्स लिखने में ज़्यादा दुविधा नहीं होगी और अच्छे से आप इनको कवर कर पाओगे। नेक्स्ट चलें अपन, तो आ, आते हैं हम पार्ट टू जो है भारतीय अर्थशास्त्र। देखिए यहाँ पर इन्होंने काफ़ी मेजर चेंजेस किए हैं। देखिए एग्रीकल्चर पहले भी था, थोड़ी इसमें उत्पादकता की प्रवृत्तियाँ जोड़ी है और मेनली फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज जोड़ी है। तो आपको क्या करना है कि एक तो राज्य में भी फूड प्रोसेस फूड प्रोसेसिंग की जो पॉलिसी है इंडस्ट्रीज़ के लिए कुछ इंसेंटिव्स मिलते हैं, वो आपको थोड़ा देखना है क्या उनकी स्थिति है, क्या बैकवर्ड लिंकेज होते हैं, क्या फॉरवर्ड लिंकेजेस होते हैं, उसका मैनेजमेंट वगैरह आपको देखना है। कृषिगत सुधार और चुनौतियाँ, कि कृषि के क्षेत्र में क्या सुधार किए जा सकते हैं और उनके क्या अपने सामने जो चुनौतियाँ आ रही है। जैसे मेनली इसको जो ऐड किया गया है वो एग्रीकल्चर लॉज के पिछले एक साल तक हुए विरोध और उसको सरकार द्वारा वापस लिए जाना, तो इसमें आपकी क्या राय है, आपका क्या स्टैंड हो सकता है, तो इस तरह से इन चीज़ों को तैयार हमें करना है। एक इंडस्ट्रीज सेक्टर पहले नहीं था, वो इंडस्ट्रीज सेक्टर अब जोड़ा है, एक मेजर सेक्टर है, सेकेंडरी सेक्टर है इकोनॉमिक्स का, तो वो आपको अच्छे से तैयार करना है कि क्या पॉलिसीज़ रही है, क्या फाइनेंस रहते हैं, निजीकरण क्या क्या हुआ, पी एस यूज़ का निजीकरण हो रहा है तो क्या वो ठीक है या नहीं है, उदारीकरण क्या है, वैश्वीकरण क्या है, निजीकरण क्या है, और इन चीज़ों को आपको अच्छे से देखना है। तो इंडस्ट्रीज़ वाला सेक्टर आप अच्छे से तैयार कर लीजिए। मुद्रास्फीति, कीमतें, मांग पूर्ति प्रबंधन पहले भी था, एक नया टॉपिक उन्होंने जोड़ा है, तो मुद्रास्फीति के कारण, प्रकार, क्या उसमें उपाय हो सकते हैं, आरबीआई क्या करती है, वो आप देख लीजिए। नवीनतम वित्त आयोग उन्होंने लिख दिया है तो बार बार सिलेबस चेंज नहीं करना पड़ेगा। पहले उन्होंने पुराना वित्त आयोग दे रखा था, इसलिए उन्होंने अब परमानेंट लिख दिया कि नवीनतम वित्त आयोग आपको पढ़ना है। राजकोषीय उत्तरदायित्व पहले भी था, आपने बजट प्रबंधन जरूर इसमें इस बार जोड़ा है। तो भारत में राजकोषीय सुधार, तो फिस्कल पॉलिसी में या राजकोषीय सुधारों में भारत के द्वारा क्या क्या किया जा सकता है सरकार द्वारा, तो वो जो किए गए हैं वो आपको रमेश सिंह एक बुक आती है और एक डीएलएस पब्लिकेशन की भी बुक जो है वो मार्केट में उपलब्ध हो जाएगी आपको वन स्टॉप सॉल्यूशन की, थोड़ा सिलेबस के अकॉर्डिंग उसे अमेंड करने के बाद, तो आप उससे भी ये चीज़ें कवर कर सकते हो। बाकी कर सुधार, पहले कर था, आप थोड़े कर सुधार के बारे में बातचीत कर लेंगे, तो हम पढ़ते भी थे पहले भी कर सुधार, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है इसमें। बजटीय प्रवृत्तियाँ और राजकोषीय नीतियाँ बजट के प्रकार के होते हैं, वो आप अच्छे से देख लीजिए। एक सरकार की भूमिका है कि वो निजी, सार्वजनिक और मेरिट वस्तुएँ हैं, तो सरकार की भूमिका आर्थिक गतिविधियों में कहाँ तक है, किस प्रकार से है, निजीकरण वगैरह वाली चीज़ें भी इसमें आ जाएगी कि सरकार को कितनी भूमिका होनी चाहिए आर्थिक गतिविधियों के अंदर, किस हद तक उनको किसी जो अब उपक्रम है वहाँ पर अपने हाथ कहाँ तक रखने चाहिए, है ना। तो ऐसी चीज़ें आप देख लीजिए इसमें। बाकी बाकी कुछ एक ये चीज़ें उन्होंने सामाजिक क्षेत्र में जोड़ी है कि स्वास्थ्य सेवा और शिक्षा नीति, तो नई शिक्षा नीति आ गई है तो आप वो पढ़ लीजिए। हेल्थ पॉलिसी आप थोड़ी सी पढ़ लीजिए, वहाँ पर कितना खर्च करती है जीडीपी पे भारत की जो बजट है उसमें जीडीपी पे कितना खर्च होता है। और एक ही अपने आर्थिक विकास में राज्य की भूमिका को पुनर्वासित करना कि इकोनॉमिक डेवलपमेंट के अंदर आपके स्टेट की क्या भूमिका रहती है, स्टेट का क्या रोल रहता है कि एक पूरे देश के आर्थिक विकास के अंदर वो योगदान दे पाता है। रोजगार उन्मुख वृद्धि व्यू रचना, ये इंपॉर्टेंट है कि रोजगार उन्मुख आप अर्थव्यवस्था को किस प्रकार तैयार कर सकते हैं, उस तरह की अर्थव्यवस्था जो रोजगार उत्पन्न करती हो। तो ये आप लोगों को इकोनॉमिक्स क्या है, वर्तमान के एस्पेक्ट के हिसाब से सिलेबस चेंज किया गया है, तो उसमें ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है। जो चीज़ें हम पढ़ते आए हैं उसी में थोड़ी सी चीज़ें हमें स्पेसिफिक करके पढ़नी है बस। नेक्स्ट वैश्विक अर्थव्यवस्था में देखिए आपकी ये दो तीन टॉपिक थे, ये ये हटा दिए गए हैं। अब केवल सतत विकास, तो आपको यहाँ पर सस्टेनेबल डेवलपमेंट के बारे में जानकारी करनी है, क्या होता है, एसडीजी के गोल्स हैं, सत्रह गोल्स हैं, उनके बारे में पता होना चाहिए, क्या रैंकिंग्स हैं और स्टेट के अंदर कहाँ क्या स्थिति है, भारत में भारत की क्या स्थिति है, स्टेट जो एसडीजी गोल्स हैं उनको पूरे करने में क्या गोल्स हैं, इस तरह की चीज़ें देखनी है। जलवायु परिवर्तन में आपको इकोनॉमिक एस्पेक्ट के हिसाब से जलवायु परिवर्तन को थोड़ा यहाँ देखना पड़ेगा। जैसे अभी भी सी ओ पी ट्वेंटी सिक्स हुआ है ग्लासगो में, इसके अलावा भी अन्य चीज़ें हैं, तो ये आपको करंट अफेयर से ये चीज़ें आपकी कवर हो जाएगी जलवायु परिवर्तन वाली चीज़। तो नेक्स्ट हम राजस्थान की अर्थव्यवस्था हम चलें। देखिए ये सारा लिखा है, फिर भी हमें मोटी मोटी चीज़ों पे ध्यान रखना है कि बजट और आर्थिक समीक्षा पढ़नी है। इसमें जो लिखा है सब बजट और आर्थिक समीक्षा में उपलब्ध मिल जाएगा आपको, ज़्यादा परेशान होने की कतई आवश्यकता नहीं है। जो जो टॉपिक लिखे हैं वो अच्छे से अर्थव्यवस्था की जो आर्थिक समीक्षा है राजस्थान की, उससे आप तैयार कर लीजिए। बजट आप अलग से तैयार कर ही लेंगे। कुछ एक चीज़ें हैं, आर्थिक कल्याण योजना ये भी आपको उसी में मिल जाएगी। खादी और ग्रामोद्योग वो भी आपको उसी में मिल जाएगा। तो कहने का तात्पर्य ये है कि कुल मिला के पढ़ना आपको आर्थिक समीक्षा ही है। इसके बाद चलें हम समाजशास्त्र। समाजशास्त्र में देखिए ज़्यादा चेंज नहीं किए हैं, कुछ एक चीज़ें हटाई है, कुछ एक चीज़ें ऐड की है। जैसे ये पश्चिमीकरण, लौकिकीकरण, ये शब्द ऐड किए हैं तो इनके बारे में परिभाषा, प्रकार और इनके क्या होते हैं वास्तविकता में, थोड़ी डेफिनेशन वगैरह, थोड़ी सी जानकारी हो तो हम अच्छे से लिख पाएंगे इनको, सवाल आ जाए तो। ये टॉपिक पहले भी था, बस इसमें ये जो इश्यूज़ हैं वो क्लियर नहीं थे। पहले इतना लिखा था कि सामाजिक मुद्दे, तो अब इसमें कुछ इश्यूज फिक्स कर दिए। दहेज है, तलाक है, बाल विवाह है, भ्रष्टाचार है, सांप्रदायिकता है, निर्धनता, बेरोजगारी, मादक पदार्थ। तो ये सारे इश्यूज अपन को अच्छे अच्छे से एक एक पेज इनका तैयार करना है। क्या स्थिति है, क्या इसमें आ, हमारे पास में आ, वर्तमान स्थिति क्या है, क्या सरकार प्रयास कर रही है, सामाजिक स्थिति पे क्या प्रभाव पड़ते हैं इनके, क्या कारण हैं इनके, और क्या प्रयास हो सकते हैं इनको रोकने के, इन चीज़ों को करने के, तो वो हमें चीज़ें देखनी है। नेक्स्ट चलें हम प्रबंधन में। देखिए कुछ एक ई कॉमर्स वगैरह और जो मनी ये सॉरी जो सप्लाई चेन है मैनेजमेंट, उसको इन्होंने ऐड किया है, ई कॉमर्स ऐड किया है इन्होंने, ई मार्केटिंग ऐड किया है। तो ये थोड़ी सी चीज़ें आपको स्पेशली एक एक पेज की आपको हम उपलब्ध कराने की कोशिश भी करेंगे और मार्केट में भी काफ़ी चीज़ें हमें मिल जाएगी। तो एक बार जितना सिलेबस में आपके पास तैयार करने के लिए जो पुराना मैटर है वो आप एक बार अच्छे से तैयार कर लीजिए। बाकी प्रबंधन की जो राजस्थान बोर्ड की बुक्स हैं वहाँ पर भी कुछ एक चीज़ें आपको इसमें से मिल जाएगी। देखिए देखिए लाभों का विभाजन है तो ये आपको कहीं ना कहीं से मिल ही जाएगा, तो परेशान ना होएं। बाकी चीज़ें आप एक बार अभी से तैयार करना चालू कर दें, धीरे धीरे इन चीज़ों के मैटर हमारे पास मिलता जाएगा तो हम इन चीज़ों को भी तैयार करते जाएंगे। बैंकिंग और ये जो वाला पार्ट है ये इकोनॉमिक्स से इन्होंने पार्ट उठाया है, तो ये पार्ट आप एज इट इज़ अर्थव्यवस्था के जो क्षेत्र था उसके वहाँ से पढ़ लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा नीचे उद्यमिता एक पोर्शन अच्छा चाहिए इन्होंने चूज़ किया है, इनके बारे में हम पढ़े हुए इकोनॉमिक्स के अंदर, तो थोड़ा सा हम इन चीज़ों को अच्छे से पढ़ लेंगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। अत्यावश्यक सेवाओं का प्रबंधन, शिक्षा प्रबंधन, हेल्थ केयर, वेलनेस, ये कोई बुक में नहीं मिलेगा। ये आपको जैसे सुजस वगैरह है और इकोनॉमिक सर्वे है, अपना इकोनॉमिक रिव्यू है, वहाँ पर हमने एजुकेशन में जैसे स्टेट में कैसे मैनेज किया जाता है और आ, कुछ एक मार्केट में मिल जाएगा मैटर इनका, तो ज़्यादा परेशान नहीं होना है अपन को इनके लिए। लेखांकन अंकेक्षण में एक दोहरा लेखा प्रणाली इसमें ऐड की है, तो बाकी चीज़ें सेम है। सरकारी अंकेक्षण नाम एक अलग से दिया है, तो कुछ ज़्यादा खास चेंजेस नहीं है इसमें। एथिक्स के अंदर आपको एक नैतिक चिंता और द्वंद्व एवं चुनौतियाँ, तनाव प्रबंधन जैसा ही है, थोड़ा सा हमें दुविधाएं क्या होती है, द्वंद्व क्या होते हैं, इनकी डेफिनेशंस हमें साइकोलॉजी में भी थी और यहाँ पर भी हम उन्हें पढ़ लेंगे। एक नैतिक निर्णय प्रक्रिया तथा उसमें योगदान देने वाले कारक, सामाजिक न्याय, मानवीय चिंता, शासन में जवाबदेही और नैतिक आचार संहिता, ये एक टॉपिक ऐड किया है। इसमें सवाल भी अच्छा बन सकता है कि नैतिक निर्णय किस प्रकार किए जाते हैं, उनकी क्या प्रक्रिया है और उन प्रक्रिया में जब हम चीज़ें निर्णय लेने की कोशिश करते हैं तो वहाँ क्या-क्या कारक होते हैं हमारे सामने, जैसे सामाजिक न्याय है, मानवीय क्या चिंता है, समाज की ओर से हमारे क्या व्यू हो सकता है, है ना। तो इस उस तरह से हमें चीज़ें को पढ़ना है। बाकी केस स्टडीज़ अपनी जगह है ही। साइंस में देखो काफ़ी चेंजेस किए हैं, हमें इलेवन ट्वेल्थ के कुछ मैटर को भी इसमें लेना पड़ेगा। तो आप ये सब चीज़ें नाइन्थ और टेंथ की आप बुक उठाइए, वहाँ पर काफ़ी चीज़ें आपको मिल जाएगी। कुछ एक जो मैटर मेरे पास उपलब्ध है मैं उपलब्ध करा दूँगा इनमें से कुछ एक टॉपिक्स के, जैसे ये वाला जो मैटर है गुरुत्वाकर्षण, मानव नेत्र, उष्मा धारा वैद्युतिकी, ये इलेवन ट्वेल्थ का टॉपिक है, ये दोनों मैं उपलब्ध करा दूँगा। और बाकी ये जैसे पादप के भाग और ये बॉटनी के हैं, तो ये चीज़ें आप जो बायोलॉजी वाली बुक्स हैं इलेवन ट्वेल्थ की या टेंथ वाली, तो वहाँ पर आपकी इस मैटर को निकालने की कोशिश कीजिए, कंटेंट को, और तैयार करना चालू कर दीजिए। एक एक पेज हर कंटेंट का हो, हर टॉपिक का हमारे पास वो सफिशिएंट है। जैसे आपके पास शाकनाशी है तो क्या होते हैं, कौन कौन से हमारे पास वर्तमान में हम यूज़ करते हैं, किसका क्या नुकसान है और क्या क्या उसमें प्रोटोकॉल्स हैं, बस ज़्यादा नहीं देखना हमें। ये थोड़ी अच्छी टेक्नोलॉजी इन्होंने ऐड की है वर्तमान में जो हमारे साथ सामने चीज़ें हैं, तो ये सब हमें करंट से मिल जाएगी। और साइंस एंड टेक की कोई बुकलेट आपको हो करंट की, जैसे टी एम एच की है या दृष्टि की है, वहाँ पर आपको इन चीज़ें मिल जाएगी। ए आई क्या है, इंडस्ट्री फोर पॉइंट ज़ीरो क्या है, बिग डेटा क्या होता है, क्या इसका रोल है, किस प्रकार काम करता है, क्लाउड कंप्यूटिंग क्या है, तो ये सारी चीज़ें आप अच्छे से देख पाओगे। वैज्ञानिक और तकनीकी प्रगति, रोबोटिक्स क्या है, मशीन लर्निंग क्या है, ऑगमेंटेड रियलिटी क्या है, ये क्वांटम कंप्यूटिंग क्या है, इनका एक एक पेज आप तैयार करने की कोशिश कीजिए। जैसे जैसे मैटर हमें भी मिलता जाएगा, मैटर तैयार होता जाएगा, हम मैटर आपको उपलब्ध कराते रहेंगे। बाकी आप चीज़ें तैयार करने की कोशिश करते रहिए। विश्व के भूगोल में एक मरुस्थल इन्होंने ऐड किया, ये ध्यान रखना। और कुछ पर्यावरण संबंधी मुद्दे जो हम तैयार करते रहेंगे वो इसी में ऐड किए हैं, कुछ खास चेंज नहीं है। नदियाँ अलग से दिखा दी, हम वैसे पढ़ते भी थे। और राजस्थान के अंदर मरुस्थल थोड़ा ऐड किया है, एक यूनेस्को के भूपार्क, धरोहर स्थल संकल्पना और राजस्थान में संभावना है। जैसे रामगढ़ क्रेटर अभी एक यूनेस्को स्थल घोषित किया है राजस्थान में, तो इसी राजस्थान में उसका क्या रोल है, क्यों था, उसमें क्या किया जाना चाहिए, कहाँ स्थित है, ये सब चीज़ें हमें देखनी है। थोड़े पर्यावरण संबंधी मुद्दे राजस्थान के हम पढ़ ही लेंगे। बाकी पॉलिटी में नो चेंज है, केवल और केवल आपके यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था की गत्यात्मकता जोड़ी है, तो ये आईआर की बुक आती है, उसमें आपको ये चीज़ें मिल जाएगी, कोई ज़्यादा देखने की ज़रूरत नहीं है। पड़ोसी देश पहले लिखा हुआ नहीं था, अब लिखा है तो कोई इशू नहीं है, हम पहले भी पढ़ते थे। सुदूर पूर्व में ये वही चीज़ें हैं कि मिडिल ईस्ट की बात कर रहे हैं तो मिडिल ईस्ट में कोई दिक्कत नहीं है। और अपने इधर जो जापान वगैरह जो थोड़ा सा ज़्यादा ईस्ट में है, जापान है, अपने एक दो देश और हैं उधर, तो उन चीज़ों को देखना है, बाकी कुछ खास नहीं है। यहाँ पर एक एक नया ऐड किया है, राजस्थान सुनवाई का अधिकार अधिनियम। एक पेज आप नेट से या कहीं से पढ़ के या वेबसाइट से कहीं से लेके वहाँ से आप इसे एक पेज तैयार कर लीजिए। एक्ट कब आया, क्या धाराएं हैं, कुछ मुख्य धाराएं पाँच सात, क्या इसका प्रासंगिकता है, काम आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ऐसी चीज़ें आप नोट कर सकते हैं। खेल योगा में भारतीय खेल प्राधिकरण ने ऐड किया है, राजस्थान की खेल नीति भी ऐड की है, आउट ऑफ टर्म पॉलिसी आप अच्छे से पढ़ के जाएँ। एशियन खेल और कॉमनवेल्थ की में भागीदारी भी पिछली बार केवल ओलंपिक और पैरालंपिक थी, इस बार दो और इन्होंने ऐड की है। व्यवहार में आध्यात्मिक बुद्धि के बारे में पढ़ के जाएँ। एक नया टॉपिक है प्रतिबल एवं प्रबंधन, तो ये इलेवन ट्वेल्थ की बुक में आप कोशिश कीजिए, आपको वहाँ से मिल जाएगा, तो इसमें कोई ज़्यादा इशू नहीं, आप एक एक दो दो पेज इनके तैयार कर लीजिए। इसमें आपके एक नया एक्ट जोड़ा है लोमेन माता पिता और वरिष्ठ नागरिकों का भरण पोषण तथा कल्याण अधिनियम 2007, आपको ऑनलाइन मिल जाएगा, वहाँ से निकालिए, डेढ़ से दो पेज आपके कंटेंट तैयार कीजिए एक्ट के बारे में, क्या एक्ट था, क्या क्या प्रावधान है, क्या क्या कोई नए सुधार किए गए हैं, क्या कमियाँ हैं और किस ये वास्तव में ये लागू कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं या क्या करना चाहिए, ऐसी चीज़ें आप इसके बारे में विचार कीजिए। हिंदी में कोई ज़्यादा चेंज नहीं है, केवल और केवल यहाँ पर जो संक्षिप्तीकरण है उसका डेढ़ सौ शब्द का दिया है इन्होंने। डेढ़ सौ शब्द का एक पैसेज होगा, पिछली बार सौ शब्द थे, अब डेढ़ सौ शब्द का पैसेज होगा, उसका वन थर्ड आपको मतलब पचास शब्दों के अंदर आपको संक्षिप्तीकरण करना है। बाकी नो चेंज है, इंग्लिश में आपके नो चेंज है। तो कुल मिला के बात यह है कि सभी लोग अभी आर एस का सिलेबस देख ही रहे थे, उसको समझने की कोशिश कर ही रहे थे और डेट आ गई, तो डबल प्रेशर को आपको ऐसे नहीं समझना है कि अब मैं क्या करूँ, आप सब कर लोगे। आपको बस जो सिलेबस है उसको निकालिए प्रिंट आउट और उसे अच्छे से आप तैयार करते हुए आप अपने चीज़ों को बस पॉइंट वाइज पॉइंट वाइज तैयार करते जाइए। जो भी नहीं मिल रहा है टॉपिक उसको छोड़ दीजिए। इस तरह से जैसे मैंने ये अंडरलाइन किया उसको अपने सिलेबस में अंडरलाइन कीजिए कि ये अभी मुझे नहीं मिल रहा है, बाकी आप तैयार करना चालू कीजिए। ऐसे हड़बड़ाना नहीं है कि अभी ये नहीं मिल रहा है तो मैं क्या करूँ, आगे पढ़ूँ ना पढ़ूँ, ऐसा नहीं। जो मिल रहा है वो तैयार करो, जो नहीं मिल रहा है वो सब मिल जाएगा आपको, चिंता ना करें आप। ठीक है, धन्यवाद, बेस्ट ऑफ लक पच्चीस छब्बीस फरवरी के लिए। Thank you.